Hello class. So in this lecture we gonna discuss about the livelihood, right? So the first thing comes in our uh, mind when we are talking about the livelihood. क्या आता है बेटा? हर वो चीज़ जो ह्यूमंस एक्टिविटी करेगा अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, उनको लुक आफ्टर करने के लिए, ठीक है, यानी कि उनकी देखभाल जिसको बोलते हैं ना, देख रेख, कि भाई हम लोगों को क्या करना है, उनको फूड देना है, education देना है। तो मतलब यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं बेटा उन वेज के बारे में जहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे different kinds of activities, different kinds of people, they are engaged in which occupation, किन सारी चीज़ों को वो कर रहे हैं और किन सारी वेज के थ्रू वो क्या कर रहे हैं बेटा, अपनी अर्निंग कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी के अंदर आज का जो चैप्टर है इसका नाम है RURAL AND URBAN LIVELIHOOD. आज जो हम डिस्कस करेंगे बेटा RURAL AND URBAN LIVELIHOOD के बारे में, यानी कि जो विलेज के पीपल हैं वो किस तरीके से अपनी अर्निंग्स करते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर हम डिस्कस करें तो अर्बन पीपल हैं वो किन एक्टिविटीज़ में एंगेज हैं जिनसे वो क्या कर रहे हैं बेटा, अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए फैसिलिटीज़ को गैदर करते हैं, ठीक है, किस तरीके से वो अपनी अर्निंग कर रहे हैं। तो अगर हम बात करें बेटा चैप्टर के अकॉर्डिंग, तो फर्स्ट जो हमारे सामने आएगा it will be known as the rural livelihood, यानी कि वो पर्सन जो किसके अंदर एंगेज होंगे बेटा, different kinds of farming activities, ठीक है। तो फार्मिंग एक्टिविटीज़ की अगर हम बात करें तो RURAL AND URBAN LIVELIHOOD के अंदर हमारे सामने सबसे पहले क्या निकल कर आता है बेटा, the first thing is the agriculture, ठीक है। सबसे सामने हमारे क्या आएगा, एग्रीकल्चर आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आता है बेटा कैटल रियरिंग, यानी कि आपके सामने जितनी भी काउज हैं, बफेलोज हैं, शीप्स हैं, गोट्स हैं, इनको क्या करना बेटा, रेयर करना, चराना, ठीक है। तो उसके अंदर आप यही सारे मेन वर्क्स देखोगे तो इनको करने वाले जो लोग होंगे ना बेटा वो भी अलग-अलग होंगे, है ना। ऐसा तो नहीं है that all the villagers, all the rural people are doing the same agriculture works, right. तो ऐसा भी नहीं होगा कि सब लोग एग्रीकल्चर के अंदर एंगेज होंगे। तो ऐसा भी नहीं होगा बेटा कि सारे जो पीपल हैं आपके वो किसके अंदर एंगेज हों बेटा, कि वो सारे लोग एंगेज हों आपके कैटल रियरिंग के अंदर। तो ऐसे ही कुछ लोगों को डिफ्रेंशिएट किया गया है उनके पास मिलने वाली लैंड के बेसिस पर, ठीक है, और उनसे उनको किस तरह की अर्निंग्स हो रही है। तो इसी बेसिस पर हम कुछ लोगों के बारे में, कुछ लेबरर्स की बात करें, फार्मर्स की बात करेंगे आज। तो you will see that there is the first category of the landless labourers, ठीक है। तो यहाँ पर आपके नाम में ही सारी चीज़ें छुपी हुई हैं, जिसमें आप देखोगे कि आपके सामने जो पहला वर्ड आया लैंडलेस, यानी कि they will not possess any kind of land, यानी कि इनके पास खुद की कोई लैंड नहीं होगी। चलो ठीक है, मान लेते हैं बेटा नो लैंड फॉर फार्मिंग। अब देखो पहला जो हमने क्लॉज पढ़ा कि एग्रीकल्चर करनी है तो आपके पास खुद की लैंड होनी चाहिए, बिल्कुल, but they don't possess any kind of land. तो हमने देखा कि इनके पास कोई लैंड नहीं है, so how they will earn their livelihood. So first they will work for someone else, किसी और के लिए क्या करेंगे बेटा, ये वर्क करेंगे फॉर समवन एल्स, ठीक है, किसी और के लिए वर्क करेंगे, ठीक है। तो अब क्या होगा बेटा, इनको जो अर्निंग होगी, their earning will be very less and they have to work very hard. उनको अपनी अर्निंग के लिए, अपनी लाइवलीहुड के लिए क्या करना पड़ेगा बेटा, काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। So now we are coming to the third point कि जब इनके पास इनकी क्या है बेटा, अर्निंग लेस है, तो क्या ये अपनी एक अच्छी लाइफस्टाइल को जी पाएंगे, क्या इनके आसपास, तो आप देखोगे बेटा कि जो इनकी लाइफस्टाइल है ना, दे विल वेरी पुअर, ठीक है। तो ये कैसे देखने को मिलेंगे बेटा, दीज लेबरर्स आर पुअर, ठीक है। ऐसे लोग आपको कैसे दिखाई देते हैं बेटा, पुअर होते हैं and they have to depend on someone else will, किसी और की मर्जी पे क्या रखना पड़ेगा, इन्हें डिपेंड होना पड़ेगा। जहां पर आप देखोगे कि अगर किसी ने आपको अलाउ किया है तभी आप उसके लिए वर्क कर सकते हो, काम कर सकते हो, ठीक है। चलो अब डिस्कस करते हैं बेटा, इसके बाद जो सेकंड कैटेगरी आती है आपके फार्मर्स की, उनको बोला जाता है बेटा स्मॉल प्लॉट होल्डर्स, ठीक है। तो देखो अब इसका मतलब है कि इनके पास क्या होगा, फै-, फैमिली से मिलने वाली लैंड होगी और वो लैंड इतनी ज़्यादा सफिशिएंट नहीं होगी कि वहाँ पर आप क्या कर सको बेटा, एग्रीकल्चर कर सको और अपने पूरे फैमिली को लुक आफ्टर कर सको, ठीक है। तो फर्स्ट हम बात करेंगे बेटा इनके पास लैंड कितनी होनी चाहिए। लैंड होगी बेटा आपकी लेस देन 2.5 एकर्स, ठीक है। कितनी होनी चाहिए बेटा आपके पास, सिर्फ और सिर्फ आपके पास 2.5 एकड़ से जो लेस आपके लैंड होगी वही कंसीडर किए जाएँगे बेटा as the small plot holders. ठीक है, तो अब आप देखोगे बेटा कि आप लोग थोड़ा बहुत अगर विलेजेस को जानते हो, समझते हो, so you will see that there are so many family members in the village area. एक फैमिली के अंदर काफ़ी ज़्यादा लोग होते हैं because there are some of the, uh, united families. ठीक है, वहाँ पर सब लोग कैसा रहना चाहते हैं बेटा, एक साथ यूनाइटेड रहना चाहते हैं। तो अब अगर हम बात करें बेटा तो इन लोगों को भी क्या होता है बेटा, they also have to work in someone else field, है ना। तो आप यहाँ पर देखोगे बेटा also works in someone else, someone's farm. इनको क्या करना पड़ता है बेटा, अपनी लाइवलीहुड के लिए, अपनी अगर हम बात करें जो लाइफस्टाइल है उसको कैरी फॉरवर्ड करने के लिए लोगों के यहाँ काम भी करना पड़ता है। मतलब अगर आप मानो कि यहाँ पर इतने सारे लोग हैं तो कुछ लोग क्या करेंगे, अपनी इस लैंड पर एग्रीकल्चर करेंगे, फार्मिंग करेंगे, और कुछ लोग किधर जाएँगे बेटा, ये लोग जाएँगे किन्हीं दूसरे लोगों के यहाँ काम करने के लिए। ठीक है, और इनकी अगर बात करें बेटा तो इनको और क्या बोला जाता है, also known as marginal farmers. ठीक है, अब जब ये एग्रीकल्चर भी कर रहे होंगे बेटा तो आपको देखने को मिलेगा they don't have any kind of special techniques. ऐसा नहीं है कि इनके पास काफ़ी ज़्यादा टेक्निक्स देखने को मिलेंगी, स्पेशल सीड्स देखने को मिलेंगे जिनसे प्रोडक्शन ज़्यादा मिले। ठीक है, तो बिल्कुल बेसिक टाइप की क्या करेंगे बेटा, एग्रीकल्चर करेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा कि उससे मिलने वाला आउटपुट भी कम रहने वाला है। तो समवेयर हमें क्या फील आया बेटा कि ना तो इनको अर्निंग दूसरे एरिया से हो रही है जहाँ पर ये वर्क कर रहे हैं, इनके फैमिली मेम्बर्स वर्क कर रहे हैं, और ना ही इनको अपने खुद के ओन लैंड से किसी भी तरह की क्या देखने को मिल रहा है बेटा, कोई हेल्प देखने को मिल रही है। तो ओवर एंड ऑल बात करें बेटा तो आपको देखने को मिलेगा कि ये जो दो काइंड्स ऑफ आपके सामने क्या है बेटा, अगर हम बात करें तो इनको कहीं ना कहीं बोला जा सकता है कि ये लोगों की जो लाइफ स्टाइल होगी, जो लाइवलीहुड होगी, अर्निंग होगी, बहुत कम होगी। ठीक है, चलिए तो हमने बेसिक चीज़ें क्या देखी बेटा, रूरल के अंदर डिस्कस किया कि वो लोग वर्क क्या करते हैं। ठीक है, उस वर्क के अलावा हमने डिस्कस किया बेटा कि इनकी कितनी कैटेगरीज में हम इन्हें डिवाइड कर सकते हैं। तो आप देखोगे फर्स्ट आता है लैंडलेस, यानी कि उनके पास सिर्फ और सिर्फ एक यही तरीका है that they have to work in someone else farm. ठीक है, इन्हें क्या करना पड़ेगा बेटा, कि इनको किसी और की वर्क के करना पड़ेगा, किसी और की फार्म में काम करना पड़ेगा। क्लियर है? चलो फिर इसके बाद हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट टॉपिक को, जहां पर हम देखेंगे क्या इन लोगों की और कोई कैटेगरीज हमारे सामने आती हैं या फिर हमें यही कंटिन्यू होता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, चलो तो अब अगर हम डिस्कस करें बेटा तो आप देखोगे सेम वही चीज़ें डिस्कस करनी है हमें। चलो यहाँ पर देखते हैं बेटा कि अब नेक्स्ट क्या आता है हमारे सामने। Now the third kind of category comes in front of us, the small farmers. ठीक है, अब देखो यहाँ पर एक जो चीज़ याद रखनी है वो आपको अपना पैटर्न याद रखना है बेटा। ठीक है, किस पैटर्न के थ्रू आपने पढ़ा था, तो फिर जो मेन बेस आएगा इनके डिफ्रेंसिएशन का, इनको किस तरीके से डिवाइड किया गया था, उन चीज़ों को अब हम डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बेटा, लैंड कितनी होगी, more than 2.5 acres and less than 5 acres, यानी कि इनके पास 2.5 से ज़्यादा रहेगा पर लेस देन कितना रहेगा बेटा, 5 एकड़ से। ठीक है, तो अब हम बात करें बेटा, अगर आप कंपैरिजन करके देखो तो they will have more than the small plot holders. उन प्लॉट होल्डर्स के साथ साथ इनको अगर कंपेयर करोगे आप तो थोड़ा सा इनकी लाइफ स्टाइल क्या होगी बेटा, सही देखने को मिलेगी। ठीक है, और अगर हम बात करें बेटा पूरी इंडिया के अंदर, तो अभी तक जितने भी हम लोगों को डिस्कस किया था उनकी अगर हम, अ, परसेंटेज देखें पॉपुलेशन वाइज, तो आप देखोगे कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ये जो पूरा आपका विलेज वाला सिस्टम है ना, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो लैंडलेस लेबर्स हैं, ठीक है, ये टोटल कितने परसेंट पीपल्स को रखते हैं बेटा, 30%। स्मॉल प्लॉट होल्डर्स जो हैं आपके, वो कितने परसेंट में आता है बेटा, अराउंड आता है आपका 33% के आसपास। ठीक है, ये कितने में है बेटा, टोटल पॉपुलेशन के, और ये टोटल पॉपुलेशन किसकी, रूरल पॉपुलेशन। ठीक है, और अगर हम बात करें बेटा तो जो स्मॉल फार्मर्स हैं they lie somewhere at thirty percent, ठीक है। इसके अलावा एक और फार्मर्स बचेगा बेटा जिसको बोला जाएगा रिच फार्मर्स, और जिनकी कैटेगरी आएगी बेटा अराउंड टेन परसेंट के अप्रॉक्स, ठीक है। जो अप्रॉक्सीमेटली कितना होगा टोटल रूरल पॉपुलेशन का, टेन परसेंट के आसपास, ठीक है। तो अभी तक हमने इनकी पॉपुलेशन वाइज देख लिया, तो आप देखोगे कि जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन हमारे सामने देखने को मिली वो किसकी देखने को मिली है बेटा, जिनके पास ज़्यादा अर्निंग सोर्सेज नहीं है, ना तो उनके पास कोई स्पेशल तरीके का आपके सामने कुछ उनके स्किल देखने को मिल रहे हैं, ना कोई वो हाई अर्निंग्स करने वाले हैं, but they are doing their livelihoods, बस वो अपना क्या कर रहे हैं बेटा, किसी तरीके से अपनी लाइफ को कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। तो अब अगर हम बात करें बेटा तो आप क्या देखोगे कि आपके सामने नॉर्मल आपको दिखने वाला है कि यहाँ पर आपके परसेंटेज कितने होंगे टोटल का, तो यहाँ पर आप देखोगे बेटा यहाँ पर, अ, थर्टी परसेंट के आसपास आपके पीपल होंगे, ठीक है। कितने परसेंट आएगा, थर्टी परसेंट पीपल, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें अर्निंग की तो मीडियम अर्निंग रहने वाली है आपकी। फोर्थ पॉइंट में बात करें बेटा, नो स्पेशलाइजेशन इन एग्रीकल्चर, यानी कि ये किसी भी तरीके की कोई स्पेशल चीज़ों को यूज़ नहीं करने वाले हैं, ठीक है बेटा। क्लियर हो गया यहाँ तक। चलो अब हम डिस्कस करेंगे बेटा नेक्स्ट पॉइंट को, जिसमें आने वाले हैं आपके सामने द रिच फार्मर्स. फोर्थ में क्या आएगा बेटा आपके सामने, रिच फार्मर्स। चलो थोड़ा सा इसके पीछे का बैकग्राउंड देखते हैं बेटा कि ये रिच फार्मर्स आपको देखने को कहाँ मिलने वाले हैं। Most of the rich farmers are in Punjab, Haryana, Gujarat and Rajasthan. यहाँ के जो फार्मर्स होंगे ना बेटा, अब देखो कैटेगरी डिवाइड की थी तो उसका बेस लिया था हमने लैंड का, तो ठीक है। तो यहाँ पर भी आपके सामने लैंड कितनी होनी चाहिए बेटा, अब आपने देखा कि फाइव एकर्स के ऊपर जैसे ही जाएगा, यानी कि मोर देन फाइव एकर्स, ठीक है। जैसे ही आपकी लैंड फाइव एकर्स से ज़्यादा हो जाएगी तब आपको किसके अंदर कंसीडर किया जाएगा बेटा, you will be considered as the rich farmers. अब यहाँ पर क्या होगा, आप देखोगे कि ये जो रिच फार्मर्स हैं बेटा, ये टोटल कितनी पॉपुलेशन के अंदर आते हैं, अगर हमने अभी डिस्कस किया था तो अप्रॉक्स आपको देखने को मिलेगा टेन परसेंट के आसपास। ठीक है, किसके अंदर आते हैं बेटा आपके? इस फार्मर्स के अंदर आते हैं। ठीक है, चलो, दे हैव न्यू टेक्निक्स, ठीक है, न्यू टेक्निक्स देखने को मिलती हैं बेटा। ठीक है, और टेक्नोलॉजी का अगर हम ज्ञान की बात करें तो ये लोग ज़्यादा न्यू टेक्निकल नॉलेज, अब ये न्यू टेक्नोलॉजिकल नॉलेज क्या है? They will have every kind of advance farming tools, हर तरीके का फार्मिंग टूल्स मिलेगा, हाई क्वालिटी सीड्स को यूज़ करेंगे, जिसकी वजह से आप इनकी अर्निंग्स देखोगे बेटा वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलने वाली है। तो अगर हम अर्निंग की बात करें बेटा तो हम कह सकते हैं that they are specialised in growing crops. इनको स्पेशलिटी पता होती है, स्पेशलाइजेशन होता है, जिसके अंदर ये क्या कर सकते हैं बेटा, ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग्स कर सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलो, तो आपने देख लिया बेटा चार तरह के क्या थे आपके सामने कैटेगरीज देखने को मिली, जिसमें आपने उनकी लैंड के बेसिस पर, उनके टेक्नोलॉजिकल नॉलेज के ऊपर, यानी कि जब फार्मिंग करेंगे तो किस तरीके का आउटपुट उन्हें मिल रहा है उस बेसिस पर, और उनकी कितना परसेंटेज है टोटल पॉपुलेशन का, इस बेसिस पर हमने क्या करा है बेटा, इनको डिफ्रेंशिएट किया है। ठीक है, चलो तो हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे बेटा कि जो रूरल के साथ-साथ जो अर्बन लोग हैं वो भी तो कुछ कर रहे होंगे ना, तो वो क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, और इनका जो अर्निंग है, जो ऑक्यूपेशन है, वो आपके, अ, रूरल लोगों से किस तरीके से अलग है। ठीक है।